धन तेरस दोजर तैस दस याए 11 नौंबर को कब है धन तेरस नौट कर लें सहीद डेट, पूजा विधी और खईदारी का सुभ मोरत हिंदु धर्न में धन तेरस से दिवाली की सुरुवात हो जाती है धन तेरस के दिन सुभ मोरत में खईदारी करने का बड़ा महत्व है इसलिए धन तेरस के खईदारी का सुभ मोरत देकर ही करे हिंदु धर्में दिवाली या दिपावली को सुख समरीदी और खुसियाली का तेवार माना जाता है इस दिन धन की देवी महाल अच्मी और गनेश जी की पूजा का विदान है हर साल दिवाली के जर्सन की सुरवात धन तेरस से होती है इस दिन धन उतरी देव कुबेर देता और महाल अच्मी की पूजा अर्चना की जाती है इसके साथ ही धन तेरस के दिन कई चीजों की खईदारी को बेहद सुम माना गया है माना नियता क्या है कि इन अस्तिगों की खईदारी से घर के सदेशियों पर साल भर माल लच्मी की किरपा बनी रहती है और धन की तंगी का कभी भी सामना नहीं करना पड़ता है आईए साल 2023 में धन तेरस का सुम मूरत पूजा विदी और खईदारी की सुबहस्तिओं के बारे में जानते हैं धन तेरस का सुम मूरत हर साल कातिक मा किर्शन पच की तिरोदसी तिथी को धन तेरस मनाया जाता है पंचांक के अनुसार इस साल 10 नौमबर 2023 को दोफर 12 बचकर 35 मिनट से धन तेरस की सुरुआत होगी और 11 नौमबर 2023 को दोफर 1 बचकर 57 मिनट पर इसका समापन होगा इसलिए उद्याईति थी के अनुसार इस बार 10 नौमबर को ही धन तेरस मनाया जाएगा धन तेरस की खरीदारी का सुम नोरत धन तेरस के दीन दुफर दो बज़ कर 35 मिनट से लेकर 11 नहुंबर 12.23 को सुबा 6 बज़ कर 40 मिनट तक खरीदारी का सुम नोरत बन रहा है धन तेरस के मौके पर सोना चांदी और बरतन की खरीदारी बेहत सुमाना जाता है पूजा का सुम मौरत, पंचांग के अनुसार, धन तेरस में पूजा का सुम मौरत साम 5 बजकर 45 मिनट से शुरू होकर 7 बजकर 42 मिनट पर समापत होगा इस सुम मूरत में लच्मी गनेश कुबेर देता और धनवंतरी देवी की देव की पूजा राधना का बड़ा महत्व होता है धन तेरस की पूजा विधी धन तेरस के दिन पूजा के सुम मूरत में उत्तर दिसा में गनेश लच्मी, कुबेर देता और धन वंतरी देव की परतीमा श्थापित करें अब मंदिर में दिपक जलाएं और विधिवत सभी देवी देताओं की पूजा करें उन्हें धूप दीप फ़ल, फूल, अच्छत, चन्नन, इत्र, मिठाई समेत, सभी पूजा समागरी अरपित करें इसके बाद कुबेरे देवता के मंत्र ओम ही कुबेराई नमा का जाप करें धनवंत्रियज सरोत्र का पाठ करें और इसके साथ ही मातालच्मी की मंत्रों का जाप करें और सुख समरीदी की कामना करते हुए सभी देवी देताओं का ध्यान करें